नमस्कार, मैं आचार्य Vinod Bhardwaj आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। जीवन में सात चीज़ें अपनाने से माता लक्ष्मी जीवन भर आपके घर में वास करती हैं, निश्चित रूप से, क्योंकि मन मस्तिष्क के द्वारा सोचा हुआ जो आपका नित्य नैमित्तिक का कार्य है उसी से आपके घर में आर्थिक उन्नति होती है। आर्थिक उन्नति का मतलब एक पहलू और भी है, माता लक्ष्मी का वास, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद, भगवान कुबेर का आशीर्वाद। लेकिन इस कार्यक्रम की जानकारी देने से पहले एक विशेष जानकारी है। यदि आप हमसे किसी भी प्रकार का प्रश्न लेना चाहते हैं, यदि आप किसी समस्याओं से निश्चित रूप से दो चार हो रहे हैं, तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। एक सुंदर सा उपाय आपके विघ्नों को दूर कर देगा। आप जाएं W W W dot astro Tak dot com पे Vinod Bhardwaj प्रोफाइल को सिलेक्ट करिए और अपने क्वेश्चन को हमारे पास भेज दीजिए। हम एक सुंदर सा उपाय देंगे, आपके जीवन की विघ्न बाधाएं दूर हो जाएंगी। यदि आप फ़ोन पे मुझसे बात करना चाहते हैं तो बिल्कुल वहाँ पे सेवा है, आप फ़ोन पे बात करके अपनी समस्याओं का एक समाधान ले सकते हैं। यह समाधान निश्चित रूप से आपके जीवन में आर्थिक उन्नति का कारक बन सकता है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति के द्वारा यदि आपको विशेष सलाह दी जाए तो निश्चित रूप से विघ्न बाधाएं दूर होती हैं, क्योंकि भगवान, ईश्वर, देवी, देवता साक्षात नहीं आते, निश्चित रूप से किसी न किसी व्यक्ति के रूप में आ जाते हैं, किसी न किसी व्यक्ति के वाणी के रूप में उनका प्रभाव आपके जीवन में होने लगता है। अब बात करते हैं सात वह अचूक कार्य जिनको आप अपना करके अपने घर में खुशियां ले आ सकते हैं, अपने घर में माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करा सकते हैं। तो सबसे पहला नियम क्या है, आपके घर की महिलाएं शाम के समय सूर्यास्त से लेकर के एक घंटे के अंदर, सूर्यास्त के सूर्यास्त हो जाए उसके बाद एक घंटे के अंदर घी का जोत ईशान कोण में जरूर जलाएं या अपने पूजा पाठ के मंदिर में जरूर जलाएं। इससे माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है, क्योंकि घी अगर आपके घर में नित्य नैमित्तिक जल रहा है तो नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। जब नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है तो माता लक्ष्मी की कृपा होती है। सोने के पहले इसको अच्छी तरह से जान लीजिएगा। सोने के पहले एक आध कपूर लें और थोड़ी सी दो तीन लौंग लें। अपने सोने वाले रूम में उस कपूर के ऊपर लौंग रख करके जला दें। इससे क्या होगा, दिन भर का जो भी आपके मन मस्तिष्क में एक तरह से नकारात्मक ऊर्जा चल रही है वह दूर हो जाएंगी, नींद अच्छी आएगी, अगली सुबह अच्छी होगी, तो आप अच्छे ढंग से कार्य को आप क्रियान्वित कर सकते हैं और धन कमा सकते हैं। नंबर तीन, बुजुर्गों का सम्मान करें, क्योंकि बुजुर्ग हमारे पितृ हैं। यदि पितृ खुश हैं तो निश्चित रूप से आपके देवता खुश हैं। देवता कौन होते हैं? देवता होते हैं जो हमारे जीवन में सकारात्मक ऊर्जा के द्योतक होते हैं, जो हमको सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त कराते हैं, जिसके सहारे हम बाहर जाके कार्य करते हैं और उस कार्य में निश्चित रूप से असफलता नहीं मिलती और सफलता लेके वापस आते हैं। तो आप यदि बुजुर्गों का आशीर्वाद लेंगे तो देवता खुश होंगे, देवता खुश होंगे तो आपके घर में धन धान्य परिपूर्ण रहेगा, माता लक्ष्मी का वास रहेगा। रात में सोने के पहले आप देखें कि आपके घर में कोई अस्त व्यस्तता तो नहीं है, कोई सामान इधर उधर फेंका तो नहीं है। यदि फेंका है तो उसे यथावत स्थान पे रख दें। इससे क्या होता है, इससे सकारात्मक ऊर्जा का उदय होता है और हर प्रकार से माता लक्ष्मी की कृपा होती है। अगला उपाय, रात में सोने के पहले दक्षिण साइड में, क्योंकि दक्षिण से नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव अत्यधिक होता है, तमाम प्रकार के भय भी व्याप्त होते हैं, क्योंकि दक्षिण का मालिक कौन है? यम है। यम की नाराजगी हर प्रकार से पीड़ादायक होती है, बीमारियों का आगमन होता है अगर अगर यम की नाराजगी हो तो। तो आप दक्षिण की ओर एक आप सरसों के तेल का दीपक जला के देखें, आर्थिक उन्नति होगी, आप स्वस्थ होंगे और स्वस्थ होंगे तो आर्थिक उन्नति तो होनी ही होनी है। और सबसे अंतिम नियम, सबसे इम्पॉर्टेंट नियम, आजकल देखा जाता है घर के बाहर बहुत सारे चप्पल निकाल के रख दिए जाते हैं मेन गेट के सामने। यदि रात में आप उन चप्पलों को उठा के यथास्थान पर रख दें क्योंकि रात्रिकालीन बेला में शाम के समय से लेकर पूरी रात्रि में माता लक्ष्मी का वास होता है, आवाहन होता है। माता लक्ष्मी आपके घर में आती हैं तो द्वार पे चप्पल पड़ा रहता है, द्वार पे जूते रहते हैं, तो माता लक्ष्मी की कृपा नहीं होती है। वैसे भी मुख्य द्वार पे अगर अगर जूता चप्पल है तो नकारात्मकता का एक तरह से बहुत बड़ा आपके ऊपर ऊपर दंड आने वाला है। मन मस्तिष्क नहीं काम करता है। इसलिए मुख्य द्वार के सामने जूता चप्पल अगर रखा है दिन में तो शाम को उसे उठा के यथास्थान पे रख दें, मतलब उसको छिपा के रख दें, माता लक्ष्मी की कृपा होगी। यह सात उपाय ज़रूर आजमाएं, माता लक्ष्मी आपके घर आएंगी, आतिथ्य स्वीकार करेंगी और आपके जीवन में अर्थ की उन्नति कराएंगी, आपके व्यापार में उन्नति कराएंगी, आपके घर में खुशहाली समृद्धि के साथ साथ आरोग्यता प्राप्त कराएंगी। यह कार्यक्रम यदि आपको अच्छा लगा है तो ओम महालक्ष्मी नमः आप लिख करके अपनी मुहर लगाइए और कार्यक्रम को ज़रूर शेयर करिए। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।